ओम स्री गणेशा है नमा दोस्तों ओम गणपती समाधान यूटूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 24 सितंबर सुप्रुवार आज के करकरासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और मिवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाए भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे शुरू कने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोट्फीशन की मेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पून वीडियो पहुँच सके तो चली दोस्तो बात कर लेते कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपके दुआरा विप्रीत परसितियों में लिए गए नेडों से आज सफलता प्राप्ती के योग रहेंगे मन पर सन्नता और उत्सा से भरा रहेगा और आपके अतक और लगाता प्रियास आपको सफलता की और लेकर जाएंगे जियां दोस्तो आज आपके दुआरा बनाई गई योजनाए पूरी तरह सफल होंगी वियापारियों के लिए आज कर दिन बहुत अच्छा साबित होगा दोस्तो आज नौकरी पेसा जातकों को उच्छ अधिकारियों दुआरा सयोग प्राप्त होगा साती सात आपकी पिर्वोशन के भी योग रहेंगे जियां दोस्तो आज आपको संतान सुक की प्राप्ती होगी और आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा आज पारिवारिक तालमेल बना रहेगा घर परिवार में फुश्यों का वात अवन भी रहेगा जियां दोस्तो जीवन साती से कोई सर्प्राइज आपको मिल सकता है दोस्तो आज आपके लिए क्या नेगटिव रहेगा अपनी वानी पर सयम रखें काबू रखें अपने गुस जीवन दोस्तो प्रोपटी के कारवार से भी ला मिलेगा गुप्त धन से भी आपको ला मिलने के योग है चला चल संपत्ती से लाप्राप्ती की संभावना बन रही है आज विद्यार्टियों को अपने सीनियर से मदद मिल सकती है आपका घर परिवार और लवलाइब कैसी रहेगी परिवार में आपसी तालमेल बना रहेगा परिवार में खुशनुमा वातरण बना रहेगा ये विवायतों के रिष्टे के बात चल सकती है घर में मांगलिक कारीकरम की योजना संभव है धार्मिक कारियों की तरप ध्यान आक्तल सितोगा जियां दोस्तो महिलाओ क की धार्मिक कारियों में रुची बढ़ेगी संतान आपकी अंस्वासित रहेगी माता पिता के स्वास्त का ध्यान रखें जीवन साती से कोई सर्प्राइज आपको मिल सकता है ऐसे रिष्टे जो अलग से हैं उनके लिए दिन उत्तम नहीं होगा आज इन रिष्टो को आगे ब दियान रखें और अधिक स्वास्त रहने के लिए नियमित योग करें प्राणायम करें और स्वास्त रहें दोस्तों आज आप योग आए वश्से करें माता लक्ष्मी को कमल गट्टे की माला अर्पित करें और सफेद मिश्टान का भोग लगाएं और 108 बार इस मंत्र का जा की धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हूँ